हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट खबरों के बारे में। कंपनीज के द्वारा दमदार नतीजे पेश किए गए। आज काफ़ी कंपनीज के नंबर्स निकल के आए, लेकिन उनमें से दो ऐसी दमदार कंपनी है जिन्होंने आज काफ़ी शानदार नंबर्स पेश किए। उसके बारे में इन वीडियो में बात करेंगे, जिससे देखिए काफ़ी तगड़ी कमाई अब होती हुई देखने को मिल सकती है। प्लस आज बाजार में अगर आप देखेंगे तो अचानक से गिरावट बनती हुई देखने को मिली। अचानक से अगर आप देखेंगे तो बाजार जिस प्रकार से आज प्रेशर में आता हुआ देखने को मिला, इसके पीछे का रीज़न क्या था और कितने पे अगर आप देखेंगे Nifty मंडे को एक्सपेक्टेशन रखता है खुलने की, उसके बारे में बात करेंगे। प्लस सिक्सटी रुपीज़ का Dividend का अनाउंसमेंट हो चुका है कंपनी के द्वारा, कौन है वो कंपनी वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले कंपनी के बारे में बात करते हैं जिनने दमदार नतीजे पेश किए हैं। तो दोस्तों जो सबसे पहली कंपनी है वो है अल्ट्राटेक सीमेंट। अल्ट्राटेक सीमेंट के आज क्वार्टर फोर के नंबर्स निकल के आए। अनडाउटेडली नंबर्स बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बाजार की एक्सपेक्टेशंस थी 1700 करोड़ के मुनाफे की। कितने के? 1700 करोड़ के। एंड प्रॉफिट कंपनी ने पेश किया 2620 करोड़ का। सो आप समझिए, एक्सपेक्टेशन से बढ़िया जब नंबर्स निकल के आएंगे तो उन नंबर्स की सराहना करना इंपॉर्टेंट है, उन नंबर्स के ऊपर बात करना इंपॉर्टेंट है। और ये जो नंबर्स अल्ट्राटेक ने पेश किए, इसकी बाजार कहीं से कहीं तक एक्सपेक्टेशन मान के नहीं चल रहा था, बट अल्ट्राटेक ने उससे ज़्यादा बेहतर नंबर पेश किए और कह सकते हैं कि देखिए दमदार परफॉर्मेंस कंपनी के द्वारा जारी है। प्लस कंपनी ने अड़तीस रुपये का Dividend भी देखिए पेश कर दिया है। कंपनी ने अड़तीस रुपये का फाइनल Dividend रिकमेंड करा है। अल्ट्राटेक के नंबर्स को दोस्तों और देखिए तो पिछले साल अगर आप देखेंगे कंपनी ने करीबन 1775 करोड़ का प्रॉफिट बताया था, जो इस साल बढ़ के 2620 करोड़ पे आया, यानी 47.61% का जंप अच्छा खासा आता हुआ देखने को मिला है। यही बात करें देखिए जैसे ईटी नाउ का जो पोल था उन्होंने कहा था चौदह करोड़ का मुनाफा आएगा। तो यही अगर आप देखेंगे एक्सपेक्टेशन से अबाव जब नंबर्स निकल के आते हैं तो बहुत बढ़िया होता है। कंपनी के रेवेन्यू की बात करें तो देखिए पंद्रह हज़ार सात सौ सिक्सटी सेवन सिक्स से एट करोड़ के आसपास आता हुआ देखने को मिला है। Fifteen thousand seven sixty seven crore के आसपास बढ़िया है। Nine point four five percent की जंप है, जो पहले चौदह हज़ार चार सौ पाँच करोड़ का आप कंपनी का रेवेन्यू था। तो ये अच्छी बात है कि देखिए कंपनी बढ़िया कर रही है। हाँ, मार्जिन्स के ऊपर एक थोड़ा सा प्रेशर आता हुआ देखने को मिला है। मार्जिन्स के ऊपर प्रेशर का सबसे बड़ा रीजन यही है कि सीमेंट प्राइसेस अगर आप देखेंगे तो अब लगातार बढ़ती हुई देखने को मिल रही है और वो जो मार्जिन्स है अब वो कंपनीज के ऊपर दबाव बनाते हुए देखने को मिल रहे हैं। आज अल्ट्राटेक की बात करें स्टॉक के प्राइस की, तो स्टॉक देखिए ज़्यादा कोई बढ़िया तो आपको कर नहीं पाया कि नंबर्स जो थे वो मार्केट आस में निकल के आ गए थे। स्टॉक में एक स्पाइक आया था, फिर डे हाई तक आपको स्टॉक डे हाई तक जाता हुआ देखने को मिला। बट कह सकते हैं कि देखिए मार्केट का सपोर्ट नहीं था, इसलिए स्टॉक के अंदर आपको थोड़ी सी डाउनफॉल आ गई हाई से, जो करीबन six seven nine seven का हाई था। बट I think UltraTech में लास्ट वन मंथ में करीबन पॉइंट फोर टू परसेंट की गिरावट है, छः महीने में पंद्रह परसेंट नीचे, और अगर आप साल की शुरुआत से भी देखेंगे तो करीबन पंद्रह परसेंट नीचे ही मिल रहा है। सो अल्ट्राटेक के अंदर अब मुझे लगता है कि देखिए बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल रही है। स्टॉक अपने बावन हफ्तों का हाई करीबन आठ हज़ार दो सौ सत्तर रुपये से वैसे ही नीचे चल रहा है, और ये नंबर जो निकल के आए आई थिंक अल्ट्राटेक अब डेफिनेटली वापस से मार्केट के अंदर बढ़िया कारोबार कर सकता है। नंबर्स बढ़िया निकल के आए, इसलिए हमें लगता है कि यहाँ पर अब डेफिनेटली आपको अपना दृष्टिकोण रखना चाहिए और विचार करना चाहिए इसके अंदर खरीदारी करने का। अब बात करते हैं नेक्स्ट कंपनी के, जिसके और बढ़िया सेट ऑफ नंबर्स निकल के आए हैं। सो फ्रेंड्स, जो नंबर्स निकल के आए हैं, जो और बेहतर नंबर है वो है Sbi cards के। Sbi card के चौथी तिमाही के नतीजे निकल के आए हैं आज, और कंपनी का जो प्रॉफिट है वो थ्री फोल्ड बढ़ गया, थ्री फोल्ड यानी थ्री हंड्रेड परसेंट। कंपनी का नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे करीबन 580 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। कंपनी की टोटल इनकम 3016 करोड़ पे रहती हुई देखने को मिली है, जो पिछले साल तक दो हज़ार चार सौ अड़सठ करोड़ थी। लेकिन कंपनी के प्रॉफिट के अंदर जो बाजार अनुमान मान के चल रहा था कि थ्री फोल्ड बढ़त आ सकती है, और वो साफ-साफ नजर आई है। तो ये दिखाता है कि देखिए कार्ड बिजनेस किस प्रकार से चल रहा है। S B I cards and payment अब मुझे लगता है कि बेहद शानदार तेजी करने वाला है। मान के चलिए कंपनी का सिर्फ 175 करोड़ का मुनाफा था पिछले साल तक, जो इस बार 580 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिला है। तो आप समझिए कितना बढ़िया कारोबार अभी आपको चलता हुआ देखने को मिल रहा है कार्ड्स का। एंड Sbi card मुझे लगता है कि अगर मार्केट में कोई सबसे फेवरेबल कंपनी होगी कार्ड बिजनेस की तो वो Sbi card ही होगी। और कंपनी अब देखिए बढ़िया भी कर रही है। कंपनी ने एक साफ साफ कहा है कि जो उनका इंटरेस्ट इनकम है वही करीबन बारह सौ छियासठ करोड़ बढ़ा है, और कंपनी का रिव्यू करीबन 1082 करोड़ के आसपास पिछले साल था। सो आप समझिए 1082 करोड़ से बढ़ के कंपनी का इंटरेस्ट इनकम बारह सौ छियासठ करोड़ पे आना, कंपनी की फीस और कमीशन से करीबन 1426 करोड़ का यहाँ पे आपको देखिए कंपनी का फीस कमीशन आता हुआ देखने को मिला, जो पहले पिछले साल तक करीबन 1103 करोड़ था। सो ये सब चीज़ें बताता है कि हाँ Sbi cards एक वेल प्लेस स्टॉक है, जिसके अंदर अनडाउटेडली आने वाले समय के अंदर अगर कोई बड़ी तेज़ी आप देखते हैं तो वो कोई चौंकने वाली बात नहीं होगी, because company का बिजनेस इतना बढ़िया कर रहा है, कंपनी के फाइनेंशियल्स इतने साफ अच्छे दिख रहे हैं। सो अगर कंपनी के फाइनेंशियल इतने अच्छे दिखेंगे तो अनडाउटेडली स्टॉक तो बढ़िया करेगा ही ना। और वही मुझे लगता है कि देखिए अब Sbi cards के ऊपर आपको नज़र रखनी चाहिए। कंपनी ने साफ साफ कहा है कि देखिए कंपनी के जो नंबर्स निकल के आए हैं वो बेहतर है, कंपनी खुद कंपनी खुद कह रही है। और उन्होंने वो भी कहा है कि there is no impact of this change in the statement of P N L. So जो इंपॉर्टेंट चीज़ है एन पी ए की, वो अगर आप देखेंगे तो कंपनी के ठीक ठाक रहते हुए देखने को मिले। राइट ऑफ लोन बैलेंस भी अगर आप देखेंगे 304 करोड़ का होता हुआ देखने को मिला है। बट ओवरऑल जैसा मैंने कहा कि देखिए यहाँ पर Sbi cards अब वेल प्लेस दिखता है। स्टॉक की प्राइस के बारे में आप बात करें आज की, सो आज स्टॉक अगर आप देखेंगे तो अंडर प्रेशर काम करता हुआ देखने को मिला। कह सकते हैं reason is same just because of the market. लेकिन लास्ट वन मंथ के अंदर Sbi cards पाँच परसेंट, छः महीने में अगर आप देखते हैं तो स्टॉक तेईस percent, Y T D ten percent, एक साल के अंदर रिटर्न्स अगर आप देखेंगे तो पंद्रह percent down. So I think अब बहुत बढ़िया मौका मिल रहा है Sbi cards को खरीदने का। आप समझिए नंबर्स किस प्रकार के हैं, एक करोड़ का मुनाफा जो कंपनी का था, जो 580 करोड़ पे आता हुआ देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर बाइंग तो बनती ही है। तो Sbi cards के अंदर मुझे लगता है कि अब बहुत सही लेवल्स मिल रहे हैं और ये तगड़ी कमाई करवा के देके जाएगा आने वाले तीन से छः महीने के अंदर। सिर्फ तीन से छः महीने के अंदर मुझे लगता है कि स्टॉक बहुत बढ़िया करेगा। स्टॉक के आज के देखिए बात करते हैं लेवल्स की, तो 52 वीक हाई जो ग्यारह सौ पैंसठ का है वहाँ से काफ़ी नीचे मिल रहा है। आप समझिए आज का ओपन हाई सब आपको सेम लगता हुआ देखने को मिला, लेकिन अब मुझे लगता है कि Sbi cards के ऊपर नज़र रखनी चाहिए। बिजनेस बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है एंड I think ये बिजनेस जो है वो और बढ़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। So definitely S B I cards अब वेल प्लेस दिखता है और हमारी सलाह तो यही है कि Sbi cards के अंदर डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट के बारे में आपका विचार किया जा सकता है। Because अगर आप देखेंगे जहाँ S B I cards list हुआ था करीबन 1029 पे, वहाँ से अभी अगर आप देखेंगे तो नीचे चलता हुआ देखने को मिल रहा है। अब वैल्यूएशंस मुझे लगता है कि देखिए यहाँ पर बहुत आकर्षक है इस नंबर्स पे, तो डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट पर्पस पे Sbi cards बहुत बढ़िया नज़र आ सकता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट बारे में जो है मार्केट। सो आज बाजार देखिए अचानक से गिरते हुए देखने को मिले। बाजार के अंदर अगर आप देखेंगे तो अचानक से एक बड़ी गिरावट आती हुई देखने को मिली। मार्केट काफ़ी तेज़ी से स्लिप हो गए। जहां मार्केट बहुत बढ़िया कर रहे थे वहां से काफ़ी तेज़ी से स्लिप होते हुए देखने को मिले। इसका दोस्तों जो रीज़न निकल के आया है वो है friends Russia Ukraine. Russia Ukraine की तरफ से फिर एक देखिए वॉर इंपैक्ट आता हुआ देखने को मिला है मार्केट्स के ऊपर, और कह सकते हैं यही रीज़न बताया जा रहा है कि कह सकते हैं कि देखिए लगातार मार्केट में दिक्कतें जो है वो रशिया यूक्रेन के कारण चल रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और मार्केट लगातार अगर आप देखेंगे तो उसी पे रिएक्शन भी दे रहा है। इसलिए अगर आप देखते हैं तो Nifty सत्रह एक सौ दो के आसपास बंद होता हुआ देखने को मिला। अच्छी बात है कि सत्रह एक सौ के ऊपर बंद हुआ है इस हफ्ते। तो अगर आप Nifty को देखेंगे तब भी ठीक है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिखाया है, पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट की बढ़ोतरी है। आज की तेजी आती है तो ऑलमोस्ट देखिए यहाँ पे Nifty आपको एक से डेढ़ परसेंट की तेजी दिखा देता, बट ठीक है जो भी गिरावट आती हुई देखने को मिली है। हो सकता है कि देखिए मंडे को थोड़ा बहुत और फॉल आ जाए, क्योंकि अब मई के सीजन में हम सबसे पहली बात तो एंटर कर जाएंगे और मई का सीजन अगर आप देखेंगे इंपॉर्टेंट क्यों है, just because of Fed. Fed क्या रेट हाइक करते हैं उसके ऊपर नजर रखनी चाहिए, तो डेफिनेटली वो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब बात करें फ्रेंड्स एक ऐसी कंपनी के बारे में जो Dividend देने जा रही है साठ रुपये का। सो फ्रेंड्स जो कंपनी है जिसने साठ रुपये का Dividend दिया है वो है मारुति। मारुति की तरफ से देखिए रिकमेंड किया गया साठ रुपये का dividend for a face value five rupees per share. पिछले साल पैंतालीस रुपये का दिया गया था, बट कंपनी के देखिए आज नंबर्स निकल के आए मारुति के। और अगर नंबर्स की बात करता हूँ तो देखिए नंबर्स बढ़िया ही थे। 51% कंपनी का देखिए यहाँ पे प्रॉफिट राइज कर गया अट्ठारह सौ छिहत्तर करोड़ पे। यही रेवेन्यू की बात करें तो 11% बढ़ता हुआ देखने को मिला है। कमोडिटी की प्राइसेस लगातार बढ़ी, बट उसका ज़्यादा इफेक्ट आता हुआ देखने को नहीं मिला मारुति के नंबर्स पे। सेमीकंडक्टर्स की भी शॉर्टेज है, अदरवाइज याद कर यहाँ यहाँ पे समझ के चलिएगा, अगर सेमीकंडक्टर्स की शॉर्टेज नहीं होती तो ये जो आपको प्रॉफिट आता हुआ देखने को मिल रहा है ये ऑलमोस्ट सेवेंटी एट्टी परसेंट तक भी जा चले जाता, तो वो बड़ी बात नहीं है। बट मारुति के जो नंबर्स है उसमें सबसे बड़ा बात यही है कि देखिए मार्केट जो लीडर है मारुति वो बहुत बढ़िया नंबर्स पेश करता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड ऑटो कंपनीज के देखिए नंबर्स डेफिनेटली इस बार के क्वार्टर के काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, बिकॉज पिछला साल तो डेफिनेटली देखिए डिसरप्शन वाला था क्योंकि सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज उस समय बहुत ज़्यादा थी, अभी कम हुई है लेकिन हाँ अभी भी है। ये कोई ज़रूरी अगर आप देखेंगे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जब तक देखिए सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज रहेगी तब तक दिक्कतें रहेगी, लेकिन मारुति की तरफ से जो नंबर्स पेश किए गए डेफिनेटली इंकरेजिंग है पूरे ऑटो सेक्टर के लिए। और मेरी सलाह तो ये कि देखिए मारुति के अंदर अगर आपका इन्वेस्टमेंट है तो बने रह सकते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.